हाय फ्रेंड्स, नाश्ते में कुछ हटकर बनाने के लिए सोच रहे हैं तो आज का नाश्ता 100% हटकर है। कम सामान से या कह सकते हैं घर में रखी हुई सामान से बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो गैस पर एक कढ़ाई गरम करेंगे। आपके पास पेन, कढ़ाई जो भी है आप ले लें। एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे और एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। सफ़ेद तिल की जगह आप ब्राउन वाला तिल भी ले सकते हैं। कुछ सेकंड इसे अच्छे से पकने दें। अब इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। चार चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। नाश्ते में अच्छा सा कलर के लिए दो पिंच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर देखिए पानी में उबाल आ गया है। अब हमें यहाँ पर सूजी ऐड करना है। तो यहाँ पर एक कप सूजी लेंगे। तो ये पतला वाला सूजी है। अगर आपके पास मोटा वाला सूजी हो तो थोड़ा सा मिक्सर में चला लीजिएगा। तो यहाँ पर आप माप को ध्यान दीजिएगा। जिस कप या कटोरी जिससे भी आप सूजी लें, उसका दुगना पानी लें और थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे और मिलाते जाएँगे। तो गुठली को तोड़ते हुए अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। तो इसे हमें अच्छे से मिलाते हुए डो जैसा करना है। तो देखिए यहाँ पर डो के जैसा बन गया है, ऐसा ही हमें चाहिए। अब गैस बंद कर देते हैं और इसे हल्का ठंडा होने देते हैं। ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, जितना हाथ बर्दाश्त कर सके उतना ठंडा करना है। तो इस डो को एक खाली बर्तन में निकाल लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, जिसे हमने उबाल कर और छिलका निकाल कर कद्दूकस करके लिया है। आधा चम्मच नमक जाएगा। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल लें। अब इसे हमें अच्छे से मिलाना है। अगर इसमें थोड़ी बहुत आलू की गुठलियाँ हैं भी तो इसे तोड़ते हुए अच्छे से मसल मसल कर मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही कम सामान से और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हाथों को अच्छे से धोकर तेल से अच्छे से ग्रीस कर ले, ताकि ये नाश्ता बनाते समय हाथों में चिपके ना। अब इससे हम नींबू के जैसा एक पेड़ा लेंगे। हथेलियों में गोल गोल घुमाते हुए पहले लड्डू जैसा बना लेंगे, फिर इसमें हम होल कर देंगे अंगुली से। आप चाहें तो पेन का ढक्कन से भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से पकेगा और देखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। ये नाश्ता, इस नाश्ता को हमें गर्मा गर्म सूजी से ही तैयार करना है। इससे क्या फ़ायदा होगा, थोड़ा सा भी क्रैक्स नहीं होगा हमारे नाश्ते में। तो यहाँ पर हमने सारे नाश्ते रेडी कर लिए हैं। तो इस नाश्ते को हम आज कम तेल में फ्राई करेंगे। आप ज़्यादा तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो एक एक करके नाश्ता जितना भी एक बार में आएगा उतना हम डाल देंगे और गैस का फ्लेम इस समय मीडियम कर देंगे। किचन की कुछ रखी चीज़ों से आसानी से बन जाएगा। ये नाश्ता फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दोनों साइड से क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। अगर आपके बच्चे बाहर की चीज़, समोसे वगैरह की जीत करें तो ये नाश्ता उन्हें बनाकर दे सकते हैं, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। तो ये देखिए, नाश्ते में बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। सभी नाश्ते एक एक करके निकाल लेंगे। बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में और स्वाद ऐसा कि इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो इसी तरह से सभी नाश्ते फ्राई कर लेंगे। बहुत ही कम मेहनत में फटाफट बनने वाला क्रिस्पी मज़ेदार नाश्ता, या घर में अचानक मेहमान आ जाए तो ये नाश्ता उन्हें भी बनाकर दे सकते हैं। तो सभी नाश्ते फ्राई हो गए हैं। सूजी और आलू से आप पाँच मिनट में झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। वो भी एक कप सूजी से बहुत सारा नाश्ता, बहुत ही मज़ेदार कलर आया है। तो इनको हम निकाल लिए हैं और ये देखिए, आप इसे सॉस के साथ या अपनी मनपसंद चटनी के साथ खा सकते हैं। ये कितने क्रिस्पी और कुरकुरे हैं और अंदर से कितना बढ़िया जाली बना है। हमने सोडा इनो किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है, फिर भी कितने कुरकुरे हैं। तो चलिए खाइए, पीजिए, इंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नए दिन नए रेसिपी के साथ।